Hi, I'm Sakshi, welcome to our channel, जहां हम लाते हैं एंटरटेनमेंट से जुड़ी कुछ खास अपडेट। जैसा कि आपको बता दें कि govinda और salman khan को लेकर मशहूर है कि दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त हैं और अक्सर साथ भी नज़र आ सकते हैं। इन दोनों को लेकर तब चर्चाएं ज़्यादा हुई जब salman khan ने बुरे वक्त में उनको सहारा दिया था। दरअसल salman khan ने फिल्म पार्टनर के लिए govinda को अप्रोच किया था और यह फिल्म सभी को पता है कि काफ़ी बड़ी हिट हुई थी, मगर इस समय जो खबर सामने आ रही है वो काफ़ी चौंकाने वाली है। दरअसल हाल ही में govinda ने खुलासा करते हुए कहा कि पार्टनर फिल्म में काम करने के बाद सलमान उनके पास एक फिल्म करने का प्रस्ताव लेकर आए थे। इस फिल्म का निर्देशन महेश मांजरेकर करने वाले थे। यह फिल्म मराठी सिनेमा की सुपरहिट फिल्म शिक्षांच्या आईच्या घो की हिंदी रीमेक थी, जबकि मुझे पता था कि यह फिल्म मराठी की सुपरहिट फिल्म का रीमेक था, लेकिन उस वक्त मैं इस फिल्म को लेकर सहमत नहीं था। Govinda ने आगे कहा कि इस बात में बिल्कुल भी शक नहीं है कि मैं काम को लेकर भूखा हूं, मगर इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि मैं वो काम करूंगा जो मेरे दिल को ही नहीं पसंद आई। महेश बहुत अच्छे मित्र हैं, मगर जब कुछ अच्छा होगा और दिल से पसंद आएगा तो उनके साथ काम ज़रूर करूंगा। और सलमान का बात करूं तो वो और मैं एक साथ कॉमेडी मसाला फिल्मों को लेकर अच्छे हैं। इस तरह की कला ऐसी फिल्मों के लिए नहीं है। वहीं हम salman khan की बात करें तो वो काफ़ी धमाकेदार फिल्में कर रहे हैं और इस समय वो फिल्म राधे को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। लगातार क्रिटिसिज्म झेलने के बाद भी salman khan की फिल्म ताबड़तोड़ कमाई कर रही है और ब्लॉकबस्टर हो गई है। Thank you so much, keep watching for more entertainment news and update.